तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं, आपके पास पुराने सिक्के या नोट हैं, आपको उसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आज आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज जिस कॉइन के ऊपर हम बात करने वाले हैं वो है दो रुपये का राष्ट्रीय एकता का ये कॉइन। इसके रेट दोस्तों तेजी से बढ़ रहे हैं और 2024 में ये सिक्का बहुत महंगा हो जाएगा। तो कौन सा है ये सिक्का, कौन से मिंट का है, कौन से ईयर का है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और लेकिन अगर आपने चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों, जो सिक्का आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दो रुपए का राष्ट्रीय एकता का, तो इन सिक्कों के बारे में आज मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा। तो कौन सा सिक्का महंगा होने वाला है 2024 में और उसके क्या रेट मिलेंगे आपको। तो इस वीडियो में मैं आपको राष्ट्रीय एकता के सभी सिक्कों के बारे में बताऊंगा जो कि स्केयर की कैटेगरी में है और रेयर की कैटेगरी में आते हैं। तो उनकी 2023 में क्या कीमत चल रही है और 2024 में क्या कीमत होने वाली है। तो कौन सा सिक्का आपको अपनी कलेक्शन में ऐड करना है, किस सिक्के को आपको सेल नहीं करना, अभी थोड़ा इंतजार कर लीजिए, वो सिक्का बहुत महंगा हो जाएगा। तो वीडियो को बिना स्किप करे देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप जो स्क्रीन पर ये सिक्का देख रहे हैं, ये है दो रुपए का राष्ट्रीय एकता का 1990 का सिक्का। इसका मेटल है Copper-Nickel, वेट है इसका 8 ग्राम, साइज है इसका 28 एम एम, शेप है इसकी राउंड। तो ये बनाया गया था 1990 में भारत की तीन मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। तीनों मिनट के इसमें स्केयर की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन इसमें आपको सिर्फ हैदराबाद मिंट का अपनी कलेक्शन में रखना है, जिसकी कीमत आपको यूएनसी कंडीशन में इस समय तो चल रही है डेढ़ सौ रुपये, लेकिन 2024 में इसकी कीमत हो जाएगी ढाई सौ रुपये से लेकर तीन सौ रुपये। 1990 का राष्ट्रीय एकता का दो रुपये का ये सिक्का। अब बात करते हैं राष्ट्रीय एकता के दूसरे सिक्के के बारे में जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये बनाए गए थे उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2004 तक। इनका मेटल है Copper-Nickel, वेट है इनका 6 ग्राम, साइज है इनका 26 एम एम, शेप है इनकी 12 साइडेड। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन्नीस सौ बानवे के सिक्के की, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये इशू किया गया था भारत की चार मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद का कॉमन की कैटेगरी में आता है, लेकिन इसमें नोएडा मिंट का सिक्का दोस्तों रेयर की कैटेगरी में आता है, जिसकी 2023 में कीमत चल रही है पच्चीस सौ रुपये, लेकिन 2024 में इसकी कीमत बढ़ के हो जाएगी पैंतीस सौ रुपये से लेकर चार हजार रुपये। जो ये आप अपनी स्क्रीन पर सिक्का देख रहे हैं, ये है उन्नीस सौ बानवे का टू रुपीस राष्ट्रीय एकता नोएडा मिंट का सिक्का है। ये आपको अपनी कलेक्शन में रखना है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ तिरानवे के सिक्के की, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये बनाए गए थे भारत के तीन मिनटों से, तीनों मिनट के इसमें कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। कीमत की बात करी जाए यूएनसी कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे पच्चीस रुपए से लेकर तीस रुपए। अब बात करते हैं उन्नीस सौ चौरानवे के सिक्के की, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये इशू किए गए थे भारत की चार मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा।
इसमें आपको सिर्फ नोएडा मिंट का अपनी कलेक्शन में रखना है, जो कि स्केयर की कैटेगरी में आता है। 2023 में इसके रेट चल रहे हैं इस समय सौ रुपये, लेकिन जो अब बुक छपेगी 2024 में उसमें इसके रेट बढ़ के हो जाएंगे दो सौ रुपये। अब बात करते हैं अगले सिक्के की, जो कि है उन्नीस सौ पचानवे का। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये इशू किया गया था बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा, भारत की चारों मिनटों से। चारों मिनट के इसमें कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। अगर कीमत की बात करें तो इसके आपको मिल जाएंगे तीस रुपये यूएनसी कंडीशन में। जिसकी भी मैं आपको कीमत बता रहा हूँ वो बी यूएनसी कंडीशन के सिक्के की बता रहा हूँ। अब बात करते हैं दो रुपये के अगले सिक्के की। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है उन्नीस सौ छियानवे का। ये इशू किए गए थे भारत की चार मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें कलकत्ता और नोएडा के सिक्के आपको अपनी कलेक्शन में ऐड करने हैं। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए अच्छे से। उन्नीस सौ छियानवे का है, दो रुपए का राष्ट्रीय एकता का सिक्का। कलकत्ता और नोएडा मिंट का सिक्का स्केयर की कैटेगरी में आता है। दो हज़ार तेईस में उसके रेट चल रहे हैं सौ रुपये, लेकिन अब जो बुक छपेगी उसमें इसके रेट आएंगे दो सौ रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये बी यू एन सी कंडीशन में। उन्नीस सौ छियानवे का टू रुपीस। अब बात करते हैं उन्नीस सौ सत्तानवे के सिक्के की। ये भी इशू किए गए थे भारत की चार मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें तीन मिनट के सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। अगर इनकी कीमत की बात करी जाए बी यू एन सी कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे पचास रुपये, लेकिन दो हज़ार चौबीस में अगर आप वेट करेंगे थोड़ा एक या दो महीने का तो इसकी कीमत बढ़ के हो जाएगी सत्तर रुपये से लेकर अस्सी रुपये बी यू एन सी कंडीशन में। अब बात करते हैं उन्नीस सौ अट्ठानवे के सिक्के की, जो कि बनाए गए थे छह मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। और ये थी foreign mint South Africa, Seoul. इसमें भी बस दो मिनट के सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते हैं, बाकी सब कॉमन की कैटेगरी में है। बॉम्बे और हैदराबाद स्केयर की कैटेगरी में है। अगर उसकी कीमत की बात करें तो अभी की जो बुक में उसकी कीमत है वो है तीस रुपये, लेकिन अब जो बुक छपेगी दो हज़ार चौबीस में तो उसमें इसकी कीमत हो जाएगी सत्तर रुपये के लपेट में। सत्तर रुपये इसकी कीमत हो जाएगी उन्नीस सौ अट्ठानवे का टू रुपीस राष्ट्रीय एकता। अब बात करते हैं दो रुपए के अगले सिक्के की। ये आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है उन्नीस सौ निन्यानवे का राष्ट्रीय एकता का टू रुपीस। ये इशू किए गए थे पांच मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा और एक फॉरेन मिंट लंदन मिंट से। तीनों ही कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। अगर कीमत की बात करी जाए बी यू एन सी कंडीशन में इसमें आपको मिल जाएंगे बीस रुपये। अब बात करते हैं दो रुपए के अगले सिक्के की। ये इशू किया गया था सन दो हज़ार में पांच मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा और मॉस्को। पांचों मिनट के सिक्के कॉमन की कैटेगरी में है। कीमत की बात करें तो इसमें आपको मिल जाएंगे बीस रुपए से लेकर तीस रुपए बी यू एन सी कंडीशन में।
अब बात करते हैं अगले सिक्के की जो कि इशू किया गया था 2001 में। ये इशू किए गए थे भारत की चार मिनटों से, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। चारों मिनट के इसमें कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। कीमत की बात करें तो इसमें आपको मिल जाएंगे बीस रुपये से लेकर पच्चीस रुपये बी यू एन सी कंडीशन में। अब बात करते हैं दो रुपये के अगले सिक्के की जो कि इशू किया गया था 2002 में। ये भी भारत की चार मिनटों से बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें तीन मिनट के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं, एक मिनट का नोएडा मिनट का इसमें स्केयर की कैटेगरी में आता है। तो उस सिक्के की बात करी जाए 2023 में जो अब चल रहा है उसमें इसकी कीमत चल रही है सौ रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये, लेकिन 2024 की जो बुक छपेगी उसमें इसकी कीमत आ जाएगी दो सौ रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये। 2002 का राष्ट्रीय एकता का ये सिक्का। अब बात करते हैं अगले सिक्के की जो इशू किया गया था 2003 में। भारत की चार मिनटों से बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा, चारों मिनट के इसमें कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। कीमत की बात करें तो इसमें आपको मिल जाएंगे बीस रुपये से लेकर पच्चीस रुपये बी यू एन सी कंडीशन में।
अब बात करते हैं अगले कॉइन की जो इशू किया गया था 2004 में।
2004 के तीनों ही सिक्के आप कलेक्ट कर सकते हैं। इसमें दो सिक्के स्केयर की कैटेगरी में आते हैं 2004 के, और एक सिक्का इसमें रेयर कैटेगरी में आता है। ये बनाए गए थे बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें बॉम्बे का जो सिक्का है वो स्केयर की कैटेगरी में है। कीमत की बात करें तो उसके आपको मिल जाएंगे पचास रुपये बी यू एन सी कंडीशन में। और कलकत्ता मिंट का इसमें रेयर की कैटेगरी में आता है, उसकी अगर कीमत की बात करें तो 2023 में उसकी कीमत चल रही है एक हज़ार रुपये, लेकिन जो अब बुक छपेगी उसमें इसकी कीमत आएगी बारह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये बी यू एन सी कंडीशन में कलकत्ता मिंट का टू टू रुपीज़ दो हज़ार चार। और अब बात करते हैं हैदराबाद मिंट के सिक्के की, वो भी स्केयर की कैटेगरी में आता है 2004 का। उसकी जो कीमत चल रही है वो चल रही है पचास रुपये, लेकिन अगले साल उसकी कीमत हो जाएगी सौ रुपये।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।